Hey student, welcome to our channel Kprabhacreations and Studies. आज के वीडियो में हम Arithmetic Progression के सम्स से रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। वीडियो को ध्यान से देखिएगा और कोई भी क्वेरी होने पर कमेंट सेक्शन पे अपनी क्वेरी को मेंशन करेंगे। शुरू करते हैं Class 10th Maths exercise 5.3 में क्वेश्चन नंबर 1, जिसमें टोटल 4 क्वेश्चन है, सबको एक एक करके सॉल्व करें। क्वेश्चन 1 में find the sum of the following AP. हमें एक एपी दी गई है जिसका सम हमें फाइंड करना है। 2, 7, 12 और 10 टर्म्स, यानी 10 तक हमें टर्म्स दी गई हैं। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। इस एपी में ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, फर्स्ट टर्म होता है तो ए इक्वल टू हम लिख लेंगे 2। डी निकाल लेते हैं कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस क्या होता है, third term minus second term और second term minus first term. तो second term 7 minus first term 2 equal to हमारा क्या आ जाएगा 5। डी हमारा आ गया 5। टू 10 टर्म्स, यानी कि लास्ट जो टर्म है हमारा एन इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा 10 टर्म्स। हमें फाइंड द सम, सम हमें फाइंड करना है तो S N equal to formula क्या होता है, एस एन फाइंड करना है, एस एन इक्वल टू क्या हो जाएगा एन बाई टू बड़ी bracket two A plus N minus one into D, bracket को बंद करेंगे। एस एन, एस एन हमारा कितना दिया हुआ 10, तो एन की जगह पर हम 10 पुट करेंगे। एन टेन बाई टू, टू ए, ए की वैल्यू कितनी दी हुई है 2 प्लस एन, एन की वैल्यू 10 माइनस 1 इंटू डी। 2 से 10 को कट करेंगे 5, यहाँ पे एस टेन इक्वल टू क्या आ जाएगा 5, टू टू जा फोर प्लस टेन माइनस वन क्या हो जाएगा 9। ओ सॉरी सॉरी यहाँ पे डी हमने मिस कर दिया है, डी ऐड कर लेते हैं। डी की वैल्यू कितनी दी हुई है 5, डी की जगह पे 5। सॉल्व करते हैं आगे, टेन माइनस वन नाइन हो जाएगा इंटू 5, ब्रैकेट को बंद करेंगे। एस टेन फाइव इंटू ब्रैकेट के अंदर क्या हो जाएगा फोर प्लस नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, ब्रैकेट को बंद कर लेंगे। S ten equal to five into five, forty five plus four क्या हो जाएगा 49।
नेक्स्ट हम क्या लिखेंगे, S ten equal to five into forty nine, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा टू फोर्टी फाइव। एस टेन हमारा क्या आ गया टू फोर्टी फाइव, यही हो जाएगा हमारा वन का आंसर। नेक्स्ट चलते हैं टू पे। टू पे हमारा एपी गिवन है, टू ट्वेल्व टर्म्स है। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। ए इक्वल टू हमारा हो जाएगा minus thirty seven, D equal to second term minus first term. A P जो है माइनस में है तो ध्यान से बनाएंगे। डी इक्वल टू क्या हो जाएगा, third term minus first term, second term या second term minus first term. तो यहाँ माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, minus thirty three plus thirty seven आ जाएगा हमारा डी फोर। एन हमारा कितना दिया हुआ है ट्वेल्व टर्म्स। सम हमें फाइंड करना है तो एस एन की फार्मूला को लिख लेते हैं, N by two two A plus N minus one into D. S twelve है, ट्वेल्व टर्म्स तक, एन की वैल्यू ट्वेल्व, टू ए, ए की value minus thirty seven plus N twelve है तो twelve minus one into D, D की वैल्यू फोर। ब्रैकेट को बंद करेंगे, आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ पे टू से ट्वेल्व को कट करेंगे सिक्स बार में, तो यहाँ हो जाएगा सिक्स, ब्रैकेट के अंदर क्या हो जाएगा प्लस माइनस हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे thirty seven into two seventy four, यहाँ प्लस क्या हो जाएगा ट्वेल्व माइनस वन एलेवन और मल्टीप्लाई फोर, ब्रैकेट को बंद कर लेते हैं। एस ट्वेल्व यहाँ पे सिक्स, ब्रैकेट के अंदर क्या हो जाएगा minus seventy four plus eleven into four forty four, bracket को बंद कर लेते हैं। नेक्स्ट हम स्टेप को यहाँ छोटी ब्रैकेट करते हैं, एस ट्वेल्व यहाँ पे हो जाएगा सिक्स, ब्रैकेट के अंदर सॉल्व करने पर क्या आ जाएगा प्लस माइनस में यहाँ पे माइनस होगा, सेवेंटी फोर प्लस फोर्टी फोर आ जाएगा थर्टी, फिर यहाँ पे S twelve equal to six into minus thirty minus one eighty, यही हो जाएगा टू का आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं थ्री पे। थ्री पे हमें एपी जो है वो पॉइंट के रूप में दी गई है, zero point six, one point seven, two point eight up to hundred terms. यहाँ पे हंड्रेड टर्म्स है यानी एन हमारा हंड्रेड है। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टर्म क्या हो जाएगा zero point six, D equal to क्या हो जाएगा second term minus first term, one point seven minus zero point six क्या आ जाएगा वन पॉइंट वन। ये हमारा आ गया डी। एन हमारा कितना है हंड्रेड टर्म्स, तो लिख लेते हैं हंड्रेड। सम हमें फाइंड करना है तो S N equal to formula लिख लेते हैं, N by two two A plus N minus N minus one into D, bracket को बंद कर देंगे। एस एन, एन हमारा कितना है हंड्रेड, एन के जगह पे हंड्रेड को पुट करेंगे, एन की वैल्यू हंड्रेड, तो hundred by two, hundred by two कर लेंगे, ब्रैकेट के अंदर टू इंटू ए, ए की value zero point six, zero point six लिख लेते हैं। यहाँ पे hundred minus one into D, D की वैल्यू वन पॉइंट वन, ब्रैकेट को बंद करते हैं। टू से हंड्रेड को कट करेंगे, fifty, S hundred equal to क्या आ जाएगा फिफ्टी, ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे zero point six into two one point two आ जाएगा, hundred minus one ninety nine into one point one, bracket को बंद करेंगे, S hundred equal to fifty, यहाँ पे क्या आ जाएगा one point two plus ninety nine into one point one क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई करके one zero eight point nine, S hundred यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टी इंटू में वन पॉइंट टू ऐड करेंगे वो one zero eight point nine add होके आ जाएगा one one zero point one, S hundred equal to fifty into one one zero multiply करेंगे तो आ जाएगा हमारा फाइव फाइव ज़ीरो फाइव, यही हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। फोर पे हमें टर्म्स दी गई हैं एपी, सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। ए हमारा क्या हो जाएगा one by fifteen first term, D हमारा क्या हो जाएगा second term minus first term, one by twelve minus one by fifteen. अब देख सकते हैं दोनों को सॉल्व करने के लिए हमें एलसीएम लेना होगा, दोनों का एलसीएम क्या हो जाएगा सिक्सटी, तो ट्वेल्व फाइव या सिक्सटी, तो फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव माइनस फिफ्टीन फोर या सिक्सटी, तो फोर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो four, five minus four one, one by sixty. N equal to क्या है eleven terms, N equal to eleven लिख लेते हैं। अब हमें सम फाइंड करना है तो एस एन का formula N by two bracket के अंदर two A plus N minus one into D bracket को बंद करेंगे। एस एन इक्वल टू कितना है इलेवन, तो एन की जगह पे इलेवन को पुट करेंगे, टू इंटू ए, ए की value one by fifteen plus N की value eleven minus one into D, D की वैल्यू वन बाई सिक्सटी, ब्रैकेट को बंद करेंगे। S eleven, eleven by two as it is रहेगा, ब्रैकेट के अंदर टू से मल्टीप्लाई होके two by fifteen plus Eleven minus one ten, one by sixty, zero से ज़ीरो को कैंसिल करेंगे। नेक्स्ट हमारा क्या आ जाएगा, S eleven equal to eleven by two, और इधर के अंदर क्या बचेगा, टू बाई फिफ्टीन और plus one by six, bracket को बंद करेंगे। S eleven, eleven by two, bracket के अंदर हम एलसीएम ले लेते हैं, फिफ्टीन और सिक्स का एलसीएम क्या आ जाएगा, थर्टी, फिफ्टीन टू या थर्टी, तो टू से टू को मल्टीप्लाई करेंगे, फोर प्लस सिक्स फाइव जा थर्टी, और फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव। नेक्स्ट हम क्या लिखेंगे, नेक्स्ट स्टेप में S eleven equal to eleven by two into five plus nine क्या हो जाएगा, five plus four nine by thirty, three से कट करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री वन जा three zero. S eleven equal to क्या हो जाएगा, eleven into three thirty three by ten into two twenty. यही हो जाएगा हमारा S eleven, sum of eleven terms, यही हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट चलते हैं question number two. Question number two में हमें गिवन है find the sum of given below. ये हमारा क्वेश्चन है। टू में क्वेश्चन टोटल थ्री क्वेश्चन है, जिसको एक एक करके सॉल्व करेंगे। टू का क्वेश्चन नंबर वन पे हमें एक सीरीज दी गई है जिसको हमें सम निकालना है, जिसका हमें सम निकालना है। ए पी दी हुई है seven plus ten one by two plus fourteen plus last term क्या है एट्टी फोर। इसका हमें सम निकालना है। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। ए इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा सेवन, डी क्या हो जाएगा second term minus first term. Second term क्या है ten and half, ten and half minus seven. इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ten into two twenty plus one twenty one by two minus seven. अब दोनों में हम देख सकते हैं कि एलसीएम लेना होगा, एलसीएम ले लेते हैं, टू आ जाएगा, twenty one minus seven two या फोर्टीन, ट्वेंटी वन माइनस फोर्टीन क्या हो जाएगा हमारा सेवन बाई टू, ये आ गया हमारा डी। अब लास्ट टर्म गिवन है यानी कि ए एन, ए एन हमारा कितना दिया हुआ है एट्टी फोर, तो हम लिख लेते हैं A N equal to eighty four. हमें फाइंड क्या करना है सम, तो एस, एस एन हमें फाइंड करना है। ए एन हमारा क्या हो जाएगा A plus N minus one into D.
ए एन का कितना दिया हुआ है हमारा 84, ए का value 7, n minus one into seven by two, D की वैल्यू सॉल्व करते हैं, 7 को इस साइड ले आते हैं माइनस में, n minus one seven by two, eighty four minus seven, eighty four में सेवन को माइनस करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा 77। इधर सेवन बाई टू को मल्टीप्लाई में डिवाइड में मल्टी डिवाइड में जो है वो मल्टीप्लाई में हो जाएगा और जो मल्टीप्लाई में वो डिवाइड में। कट कर लेते हैं सेवन से सेवेंटी सेवन एलेवन बार में इंटू टू ट्वेंटी टू हो जाएगा और इधर हो जाएगा n minus one, minus one को इधर ले आते हैं plus one, twenty two plus one twenty three equal to n, n हमारा आ गया ट्वेंटी थ्री और इस तरह भी लिख सकते हैं n equal to twenty three. Next हमारा क्या हमको फाइंड करना था, सम। तो सम के लिए हमें एन मिल गया है तो एस एन इक्वल टू क्या हो जाएगा n by two a plus a n, यानी कि लास्ट टर्म। ये हमारा फॉर्मूला एस एन का ये दूसरा फॉर्मूला है जहाँ a n equal to l ये की लास्ट टर्म होता है, तो इससे कंफ्यूज नहीं करेंगे। सॉल्व करते हैं। एस एन, एन की वैल्यू 23, वैल्यू पुट कर लेते हैं। ए, ए की वैल्यू 7 प्लस ए एन की वैल्यू कितना दी हुई है 84, 84 लिख लेंगे। आगे सॉल्व करते हैं। S twenty three equal to twenty three by two, eighty four plus seven कितना हो जाएगा 91। एस ट्वेंटी थ्री क्या हो जाएगा ट्वेंटी थ्री माइन मल्टीप्लाई में ninety one, two zero nine three by two. Divide करने पे पॉइंट में आंसर आएगा तो इसलिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे, यही हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट चलते हैं 2 पे, क्वेश्चन 2 का क्वेश्चन नंबर 2। ये हमें सीरीज दी गई है और हमें सम फाइंड करना है। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। ए हमारा क्या हो जाएगा 34, डी क्या हो जाएगा second term minus first term, 32 minus 34 क्या हो जाएगा माइनस टू। Then A N हमारा कितना है 10, 10। तो हम ए एन के फॉर्मूला से हम एन को फाइंड कर लेते हैं। A n equal to a plus n minus one into d. A n का वैल्यू कितना दिया हुआ 10, ए की value 34 plus n minus one into d, d की वैल्यू माइनस टू। 34 को इस साइड ले आते हैं, 10 माइनस थर्टी फोर, इधर क्या बच जाएगा n minus one minus two.
माइनस कर लेते हैं, टेन में से थर्टी फोर जाएगा तो माइनस में आएगा twenty four. N minus one multiply में माइनस टू, मल्टीप्लाई में है माइनस टू तो इस साइड ले आते हैं तो वो डिवाइड में आ जाएगा, equal to n minus one, minus से माइनस कैंसिल, टू से ट्वेंटी फोर वन ट्वेल्व बार में लिख लेते हैं twelve equal to n minus one, minus one को इस साइड ले आते हैं तो वो प्लस में हो जाएगा ट्वेल्व प्लस वन, तो एन इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा ट्वेल्व प्लस वन क्या हो जाएगा थर्टीन। एन की वैल्यू हमारे आ गई थर्टीन। हमें फाइंड करना है सम, सम की फॉर्म, सम का फॉर्मूला लिख लेते हैं S n equal to n by two a plus last term a n. S n equal to n की वैल्यू हमारे आ गई है थर्टीन, पुट कर लेंगे, ए की value thirty four plus a n की वैल्यू टेन, ब्रैकेट को बंद करेंगे, एस थर्टीन इक्वल टू क्या हो जाएगा thirteen by two into thirty four plus ten forty four, two से फोर्टी फोर को कैंसिल कर सकते हैं ट्वेंटी टू बार। आगे सॉल्व करते हैं, एस थर्टीन इक्वल टू क्या हो जाएगा thirteen into twenty two, thirteen और ट्वेंटी टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा एस थर्टीन कितना आ जाएगा टू एट्टी सिक्स, यही हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन थ्री पे। थ्री पे हमें ए पी गिवन है माइनस में, तो ध्यान से इसे बनाएंगे। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। ए हमारा क्या हो जाएगा माइनस फाइव, देन डी हमारा क्या हो जाएगा second term minus first term, second term कितना है minus eight minus first term minus five, d equal to क्या हो जाएगा minus eight minus minus plus five, तो माइनस एट और प्लस फाइव क्या हो जाएगा माइनस में आएगा four three, sorry n a n हमारा कितना दिया हुआ माइनस टू थर्टी, तो हम ए एन से एन का वैल्यू निकाल लेते हैं, ए एन इक्वल टू क्या हो जाएगा a plus n minus one into d, n minus one into d. A n की वैल्यू कितना दिया हुआ है, ए एन की जगह ए इक्वल टू क्या हो जाएगा minus five plus n minus one, d की value minus three, a n की जगह पे हम उसकी वैल्यू को लिख लेंगे माइनस टू थर्टी। सॉल्व करते हैं minus two thirty minus five को इस साइड ले आते हैं प्लस फाइव, इधर क्या बचेगा एन माइनस वन और माइनस थ्री मल्टीप्लाई में, तो minus two thirty plus five answer आएगा माइनस में टू ट्वेंटी फाइव।
equal to n minus one into minus three. Minus three जो मल्टीप्लाई में है इस साइड ले आते हैं डिवाइड में, minus two two five by minus three equal to n minus one. Minus से माइनस को कैंसिल करेंगे और थ्री से टू टू फाइव को कट करेंगे सेवन फाइव बार में, seventy five equal to n minus one. Minus one को इस साइड ले आते हैं प्लस में हो जाएगा seventy five plus one equal to nine, sorry n, seventy five plus one seventy six, n equal to हमारा क्या आ गया सेवेंटी सिक्स। एन की वैल्यू हमें मिल गई है। नेक्स्ट हम सम फाइंड करते हैं, S n equal to n by two a two a plus n minus one into d, n minus one into d, bracket को बंद करेंगे। एस एन, एस एन क्या, एन हमारा क्या आ गया सेवेंटी सिक्स, एन की वैल्यू पुट कर लेते हैं, टू ए, ए की value minus five plus N की value seventy six minus one, D की वैल्यू माइनस थ्री। सबकी वैल्यूज हमने पुट कर लिए हैं। यहाँ पे कट कर लेते हैं टू सेवेंटी सिक्स को thirty nine, sorry thirty eight, S seventy six thirty eight multiply करेंगे minus ten plus seventy six minus seventy five multiply में माइनस थ्री। आगे सॉल्व करते हैं S seventy six thirty eight bracket के अंदर minus ten plus minus minus seventy five into three, five three जा fifteen, one seven two twenty one, twenty two, two two five. हमारा मल्टीप्लाई करने पर सेवेंटी फाइव माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा टू टू फाइव। नेक्स्ट हम सॉल्व करते हैं S seventy six equal to thirty eight into यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस टेन और माइनस टू टू फाइव, तो आ जाएगा आंसर माइनस में ऐड होके टू थर्टी फाइव। ये हमारा S seventy six thirty eight into minus two thirty five को मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिखेंगे एस सेवेंटी सिक्स, आंसर आएगा हमेशा माइनस में आएगा क्योंकि प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, और मल्टीप्लाई कर लेते हैं thirty eight into two thirty five आ जाएगा हमारा माइनस एट नाइन थ्री जीरो, यही हो जाएगा हमारा टू के थ्री का आंसर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री पे टोटल टेन क्वेश्चंस हैं, सबको एक एक करके सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री पे हमें गिवन है ए, डी और ए एन, और हमें फाइंड करना है एन और एस एन।
वन क्वेश्चन नंबर थ्री का वन में हमें एन और एस एन को फाइंड करना है, जहाँ पे ए और डी और ए एन गिवन है। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। ए जो गिवन है उसी को लेके चलते हैं। ए एन दिया हुआ है तो ए एन का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. A N की वैल्यू पुट करेंगे फिफ्टी, ए की वैल्यू फाइव, एन नहीं मालूम, एन एज इट इज़ रहेगा, माइनस वन, डी की वैल्यू गिवन है थ्री। सॉल्व करते हैं फिफ्टी, फाइव को इस साइड ले आते हैं माइनस फाइव, इधर क्या बचेगा N minus one into three, fifty minus five forty five आ जाएगा और इधर क्या हो जाएगा N minus one into three. अब थ्री मल्टीप्लाई में है, इस साइड ले आते हैं डिवाइड में आ जाएगा forty five by three N minus one, three से फोर्टी फाइव को कट करेंगे वन फाइव, फिफ्टीन बार में फिफ्टीन इक्वल टू क्या आ जाएगा N minus one, minus one को इस साइड ले आते हैं प्लस में, fifteen plus one equal to nine, fifteen plus one add होके आ जाएगा सिक्सटीन, एन इक्वल टू हमारा क्या आ गया सिक्सटीन, और लिख सकते हैं एन इक्वल टू सिक्सटीन। एन की वैल्यू हमें मिल गई है। अब हमें फाइंड क्या करना है एस एन। एस एन हम फॉर्मूला लिख लेते हैं N by two A plus A N last term. Formula N की वैल्यू हमें सिक्सटीन मिल गई है, एन के जगह पर सिक्सटीन पुट करेंगे, ए की वैल्यू गिवन है हमें फाइव प्लस ए एन की वैल्यू भी हमें गिवन है फिफ्टी, पुट कर लेंगे। आगे सॉल्व करते हैं एस सिक्सटीन, एस सिक्सटीन टू से सिक्सटीन को कट कर सकते हैं एट बार, तो हम यहाँ लिख लेते हैं eight into fifty plus five fifty five. आगे सॉल्व करेंगे नेक्स्ट स्टेप में S sixteen equal to eight fifty five into eight क्या आ जाएगा फोर फोर जीरो, ये आ गया हमारा सेवन एस सिक्सटीन, यही हो जाएगा हमारा answer. Next question number two, two में हमें गिवन है A A thirteen, find D and S thirteen. हमें फाइंड करना है कॉमन डिफरेंस और सम ऑफ थर्टीन टर्म। जो गिवन है उसको लेके चलते हैं। ए थर्टीन इक्वल टू हमें गिवन है थर्टी फाइव, तो ए एन का फॉर्मूला लिख लेते हैं A plus N minus one into D. A thirteen है तो ए की वैल्यू सेवन गिवन है, एन हमारा क्या आ जाएगा थर्टीन है तो thirteen minus one into D, D हमें फाइंड करना है। तो ए थर्टीन की value thirty five equal to seven plus thirteen minus one twelve into D. Thirty five seven को इस साइड ले आते हैं माइनस में इक्वल टू ट्वेल्व डी।
थर्टी फाइव में सेवन को माइनस करेंगे तो आ जाएगा हमारा ट्वेंटी एट और इधर हो जाएगा ट्वेल्व डी। डी मल्टीप्लाई में ट्वेल्व है, ट्वेल्व को डिवाइड में ले आते हैं, twenty eight by twelve D. Cut कर लेते हैं, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू वन जा टू और टू फोर जा एट, एक बार और कटेगा, टू थ्री जा सिक्स, टू सेवन जा फोर्टीन, तो सेवन बाई थ्री ये आ गया हमारा डी की वैल्यू। डी की वैल्यू हमारी क्या आ गई, सेवन बाई थ्री। नेक्स्ट हमें क्या फाइंड करना है, एस थर्टीन। एस थर्टीन हमें फाइंड करनी है, तो एस थर्टीन की क्या होगा उसका formula, N by two A plus A N. जो जो गिवन है उसका फॉर्मूला, उसके वैल्यूज को पुट करेंगे। एस थर्टीन, एन की वैल्यू हमारी क्या है, थर्टीन बाई टू, ए की value seven, a last term हमारा thirty five. S thirteen, thirteen by two, thirty five plus seven add करेंगे, क्या हो जाएगा हमारा फोर्टी टू। कट कर लेते हैं टू से twenty one. S thirteen equal to हमारा thirteen into twenty one. S thirteen, thirteen और ट्वेंटी वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा टू सेवन थ्री, यही हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट चलते हैं थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री पे हमारा गिवन है ए ट्वेल्व डी फाइंड करना है हमें ए और एस ट्वेल्व। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं, जो गिवन है उसको लेके चलते हैं। ए एन इक्वल टू क्या होता है, A plus N minus one into D. तो ए एन हमें क्या क्या दिया हुआ है, ए ट्वेल्व, तो ए एन की जगह पे हम ए ट्वेल्व लिखेंगे। ए ट्वेल्व, ए ट्वेल्व, ए की वैल्यू हमें गिवन नहीं है तो A as it is find करना है ट्वेल्व, तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी ट्वेल्व माइनस वन, डी की वैल्यू हमें गिवन है थ्री। सॉल्व करते हैं, ए ट्वेल्व की वैल्यू थर्टी सेवन गिवन है, ए एज इट इज रहेगा, twelve minus one eleven into three, इधर थर्टी सेवन इक्वल टू क्या हो जाएगा A plus eleven into three thirty three, thirty three को इस साइड ले आते हैं, thirty seven minus thirty three equal to A, क्या आ जाएगा यहाँ फोर ए, थर्टी सेवन से थर्टी थ्री को माइनस करेंगे तो फोर आएगा, ए की वैल्यू हमारी क्या आ गई फोर। अब हमें एस ट्वेल्व निकालना है, एस ट्वेल्व का फॉर्मूला क्या हो जाएगा एन बाई टू यानी twelve by two A plus A N.
हमें N S twelve equal to cut कर लेंगे सिक्स बार में, सिक्स इंटू ए की वैल्यू कितना गिवन है आगे हमारा फोर प्लस ए एन की वैल्यू हमारा कितना है thirty seven. S twelve equal to six into thirty seven plus four क्या आ जाएगा हमारा eleven forty one. S twelve equal to six into forty one. S दोनों को मल्टीप्लाई करके एस ट्वेल्व इक्वल टू क्या हो जाएगा six twenty two four two forty six हमारा आ जाएगा एस ट्वेल्व का आंसर। दोनों की वैल्यू हमें मिल गई ए और एस ट्वेल्व की। Next question number four given है ए थ्री एस टेन की वैल्यू गिवन है और फाइंड करना है डी और ए टेन। जो गिवन है उसको लेके चलते हैं, सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। ए एन हमें ए थ्री हमारे कितना दिया हुआ है फिफ्टीन। ए थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, ए थ्री को हम कैसे लिख सकते हैं A plus two D. A three को ए प्लस टू डी लिखेंगे। ए थ्री की वैल्यू हमें कितना दी हुई है फिफ्टीन, इधर क्या हो जाएगा ए प्लस टू डी। तो फिफ्टीन ए इक्वल टू क्या हो जाएगा टू डी को इस साइड ले आते हैं, टू माइनस टू डी हो जाएगा और यहाँ क्या हो जाएगा ए। तो ये से हम इक्वेशन वन मान लेते हैं। देन हमें क्या गिवन है S ten, S ten equal to कितना दिया है वन ट्वेंटी फाइव, तो उसी को लेके चलते हैं S ten equal to one twenty five. तो लिख लेते हैं एस टेन, एस टेन यानी एस एन का फॉर्मूला क्या होता है N by two two A plus N minus one into D, bracket को बंद करेंगे। एस टेन, टेन एन की वैल्यू टेन को पुट करेंगे, टू ए, ए हमने इक्वेशन वन पे ए की वैल्यू है उसको यहाँ पुट कर लेंगे fifteen minus two D plus N, N हमारा टेन है तो ten minus one into D, D हमें फाइंड करना है। टू से टेन को फाइव बार में, एस टेन की वैल्यू कितनी दी हुई है वन ट्वेंटी फाइव, पुट कर लेंगे फाइव, मल्टीप्लाई कर लेते हैं फिफ्टीन टू जा थर्टी माइनस फोर टू टू जा four D plus ten minus one क्या हो जाएगा नाइन डी, ब्रैकेट को बंद करेंगे, फाइव को मल्टीप्लाई में है डिवाइड में ले आते हैं one twenty five by five equal to यहाँ पे क्या है थर्टी, थर्टी को एज इट इज लिखेंगे, यहाँ minus four D plus nine D क्या हो जाएगा प्लस फाइव डी, यहाँ कट कर लेते हैं फाइव ट्वेंटी फाइव बार में वन ट्वेंटी फाइव को कट करेंगे, twenty five equal minus thirty को इधर ले आते हैं, माइनस थर्टी फाइव डी क्या आ जाएगा माइनस फाइव और यहाँ पे five D, twenty five minus thirty minus five equal to five D, तो माइनस फाइव आ जाएगा और इधर फाइव डी, फाइव से फाइव कैंसिल करेंगे तो डी इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारा माइनस वन। कॉमन डिफरेंस हमारा क्या आ गया माइनस वन। हमें डी फाइंड करना था और ए, ए, ए टेन, तो डी तो हमें मिल गया है। अब ए टेन को लिख लेते हैं। तो ए एन का फॉर्मूला क्या होता है, तो ए टेन है तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं ए प्लस नाइन डी, जितना होता है उससे एक कम कॉमन डिफरेंस। तो ए टेन को हम लिख सकते हैं ए प्लस नाइन डी। अब ए की वैल्यू हमने इक्वेशन वन पे क्या फाइंड माना है, fifteen minus two D plus nine D as it is रहेगा। आगे सॉल्व करते हैं, A ten equal to fifteen, fifteen plus minus two D plus nine D क्या हो जाएगा plus seven, seven D, minus करेंगे तो सेवन डी। अब A ten next fifteen plus seven, D की वैल्यू कितनी गिवन है माइनस वन, मल्टीप्लाई में लिख लेते हैं minus one. A ten equal to fifteen plus minus minus seven, A ten equal to हमारा क्या हो जाएगा फिफ्टीन माइनस सेवन, फिफ्टीन में सेवन को माइनस करेंगे तो हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी एट। ये आ गया हमारा ए टेन का वैल्यू एट, यही हो जाएगा हमारा आंसर। डी की वैल्यू माइनस वन और ए टेन की value ten, eight sorry. Next चलते हैं फाइव पे। फाइव में गिवन है डी एस नाइन, फाइंड करना है ए और ए नाइन, जो गिवन है उसी को लेके चलते हैं, सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। गिवन है एस नाइन, तो एस नाइन एस एन का फॉर्मूला क्या होता है N by two, two A plus N minus one into D, bracket को बंद करेंगे तो एस नाइन, तो एन हमारा नाइन है तो एन के जगह पे नाइन को पुट करेंगे, टू ए हमें फाइंड करना है तो ए एज इट इज़ रहेगा, प्लस एन की value nine minus one, D की वैल्यू फाइव गिवन है। एस नाइन की वैल्यू कितनी है सेवेंटी फाइव, तो एस नाइन की जगह पे सेवेंटी फाइव को पुट करेंगे। नाइन बाई टू को इस साइड ले आएंगे तो वो पलट जाएगा, टू बाई नाइन हो जाएगा। यहाँ पे two A, two A plus nine minus one eight into यहाँ प्लस होगा इंटू फाइव, ब्रैकेट को बंद करेंगे इधर नाइन से थ्री थ्री जा नाइन, थ्री ट्वेंटी फाइव बार में सेवेंटी फाइव मल्टीप्लाई कर लेते हैं, twenty five into two fifty by three, यहाँ पे हो जाएगा टू ए, एट फाइव जा फोर्टी। अब आगे सॉल्व करते हैं, फिफ्टी बाई थ्री, फोर्टी को इस साइड ले आते हैं, माइनस में फोर्टी हो जाएगा, इधर क्या बचेगा टू ए। अब दोनों को सॉल्व करने के लिए एलसीएम ले लेते हैं, फोर्टी के नीचे कुछ नहीं है तो वन, एलसीएम थ्री हो जाएगा, फिफ्टी माइनस फोर थ्री जा ट्वेल्व, वन ट्वेंटी, टू ए। अब fifty minus one twenty minus में आएगा, फिफ्टी को माइनस करेंगे वन ट्वेंटी से तो कितना आ जाएगा, zero six zero seventy, seventy by three, two A, two A हो जाएगा। तो हमारा ए की वैल्यू क्या आ गई, ए की वैल्यू क्या हो जाएगी seventy by three, two A multiply में है तो टू इधर आके डिवाइड में हो जाएगा, कट कर लेंगे टू से थर्टी फाइव, तो ए इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा thirty five by three equal to thirty five by three equal to हमारा ये हमारी ए की वैल्यू, सॉरी यहाँ माइनस होगा, minus thirty five by three, ये हमारी आ गई ए की वैल्यू। अब हमें क्या फाइंड करना है, A N, A nine, A nine क्या हो जाएगा ए प्लस एट डी, जितना का टर्म होता है उससे कम एक common difference. A nine equal to A, A की value minus thirty five by three plus eight into D, D की वैल्यू हमें कितना गिवन है फाइव, फाइव लिख लेते हैं। ए नाइन यहाँ पे क्या हो जाएगा minus thirty five by three plus eight five जा फोर्टी। अब ए नाइन का नेक्स्ट स्टेप में एलसीएम ले लेते हैं, थ्री आ जाएगा minus thirty five plus four three जा ट्वेल्व, वन ट्वेंटी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा A nine equal to minus thirty five plus one twenty, one twenty से थर्टी फाइव को माइनस करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा फाइव, टेन से फाइव गया इधर eighty five by three. Divide करेंगे तो हमारा आंसर पॉइंट में आएगा, तो हम ऐसे ही छोड़ सकते हैं। ए नाइन हमारा क्या आ गया एट्टी फाइव बाई थ्री, ए की वैल्यू हमारी आ गई minus thirty five by three और ए नाइन की वैल्यू हमारी आ गई एट्टी फाइव बाई थ्री, यही हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट चलते हैं सिक्स पे। सिक्स पे हमें गिवन है A D S N find करना है एन और ए एन। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। ए डी और एस एन गिवन है तो जो दिया हुआ उसी को लेके चलते हैं। S N equal to N by two, two A plus N minus one into D. S N, S N की वैल्यू कितनी दी हुई है 90, तो एस एन के जगह पे N by two into two A, A की वैल्यू हमें कितनी दी हुई है two plus N minus one, D की वैल्यू हमें कितनी दी हुई है एट, तो एस एन इक्वल टू क्या हो जाएगा 90। टू को डिवाइड में इधर मल्टीप्लाई में ले आते हैं या फिर N by two as it is रहने देते हैं। टू टू जा four plus N minus one into eight, bracket को बंद करेंगे, ले आते हैं नाइन्टी इंटू टू, यहाँ पे क्या आ जाएगा एन, यहाँ ब्रैकेट के अंदर क्या हो जाएगा four as it is plus multiply करते हैं एन माइनस वन इंटू एट, यहाँ पे क्या हो जाएगा नाइन टू जा वन एट्टी, यहाँ क्या हो जाएगा इक्वल टू के साइड में एन, एन ब्रैकेट को बंद करेंगे, एन फोर, एन लिख लेते हैं पहले, ब्रैकेट के अंदर फोर प्लस एट से मल्टीप्लाई करेंगे eight N minus eight, bracket को बंद करेंगे, वन एट्टी इक्वल टू यहाँ पे एन ब्रैकेट के अंदर क्या होगा फोर माइनस एट माइनस फोर हो जाएगा, एट एन माइनस फोर। आगे सॉल्व करते हैं, one eighty equal to N से मल्टीप्लाई करेंगे eight N square minus four N, सबको एक साइड ले आते हैं, फोर दोनों में से कॉमन निकाल लेते हैं जिससे कि वो थोड़ा सिंपल हो जाए, two N square minus N और इधर वन एट्टी है, फोर मल्टीप्लाई में इस साइड डिवाइड में हो जाएगा, two N square minus N cut कर लेते हैं, फोर फोर सिक्सटीन और forty five, four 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 forty five से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर फोर्टी फाइव, तो यहाँ पे हमारा आएगा forty five equal to two N square minus N, four two N सबको एक साइड ले आते हैं, two N square minus N minus forty five equal to zero. ये हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में आ गया है। इसे सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करते हैं, एन स्क्वायर के कोएफिशिएंट को और, और कांस्टेंट टर्म को मल्टीप्लाई करते हैं। फोर्टी फाइव इंटू टू क्या आ गया हमारा नाइन्टी। अब नाइन्टी के हमें दो फैक्टर्स, ऐसे दो फैक्टर लेंगे जिससे हमारा मिडिल टर्म स्प्लिट हो जाए और प्लस या माइनस करने पर वो हमारा middle term as it is ही रहे। तो दो कॉफी, दो हमें फैक्टर मिल गए हैं टेन और नाइन, उसी को हम सॉल्व करेंगे, उसी को हम मिडिल टर्म को स्प्लिट करने में यूज़ करेंगे। Two n square minus n minus forty five equal to zero. Two n square minus क्या क्या फैक्टर थे, टेन और नाइन, तो हम यहाँ लिख लेंगे minus ten n plus nine n minus forty five equal to zero. Common ले लेते हैं दोनों में, टू एन स्क्वायर और टेन एन में हमें क्या हो जाएगा, टू एन कॉमन ले लेंगे, n minus five plus nine n minus forty five में कॉमन क्या लेंगे, नाइन, तो अंदर क्या बचेगा, nine minus five equal to zero. अब कॉमन को एक साइड रख लेते हैं, टू एन प्लस नाइन और यहाँ पे n minus five equal to zero. दोनों टर्म को एक एक बार ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, two n plus nine equal to zero और n minus five equal to zero. अब हमें two n square equal to minus nine और यहाँ पे n equal to five, minus five उस साइड जाके प्लस फाइव हो जाएगा, n equal to minus nine by two और एन इक्वल टू हमारा क्या है, फाइव। अब हमें एन की दो वैल्यू मिल गई है, माइनस जो है एन की वैल्यू इसे हमें नहीं लेना है क्योंकि एन की वैल्यू माइनस में नहीं हो सकती। एन की वैल्यू जो है पॉजिटिव फाइव, एन की वैल्यू हमें फाइव मिल गई है। नेक्स्ट हमें ए एन फाइंड करना है, तो a n equal to a plus n minus one into d. A n, n हमें क्या हो जाएगा, ए, ए की वैल्यू गिवन है टू प्लस एन हमारा क्या आ गया फाइव, फाइव माइनस वन, डी की वैल्यू हमें गिवन है एट। सॉल्व कर लेते हैं, a five equal to two plus four minus five minus one four into eight, a five equal to two plus eight four जा थर्टी टू, एट फोर जा थर्टी टू, सॉरी यहाँ पे थर्टी टू होगा, टू प्लस थर्टी टू क्या हो जाएगा थर्टी फोर। ए फाइव हमारा क्या आ गया थर्टी फोर। हमें एन और ए एन फाइंड करना था, एन हमारा फाइव आ गया है और ए एन हमारा कितना आ गया थर्टी फोर। यही हो गया हमारा आंसर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन में गिवन है a A eight, A N sixty two, S N two ten. Find करना है हमें एन और डी। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। जो गिवन है उसको लेके चलते हैं, पहले ए एन को लेके चलते हैं और एस एन। तो एस एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, N by two A plus A N. S N की वैल्यू हमें क्या गिवन है, टू टेन। तो एन, एन हमें फाइंड करना है तो एन एज इट इज़ ही रहेगा, बाई टू ए की वैल्यू गिवन है हमारी एट प्लस ए एन की value sixty two, two ten equal to N by two into sixty two plus eight हमारा क्या आ जाएगा, सेवेंटी। टू से सेवेंटी को कट करेंगे, टू थ्री जा सिक्स और ये five ten, two ten equal to क्या आ जाएगा, थर्टी फाइव इंटू एन। अब मल्टीप्लाई में है थर्टी फाइव तो इस साइड ले आते हैं डिवाइड में, two ten by thirty five N cut कर लेते हैं फाइव से, सेवन जा थर्टी फाइव और फोर्टी टू, सात से छः बार में, यानी सिक्स नाइन एन की वैल्यू हमारी क्या आ गई है, सिक्स। नेक्स्ट हमें क्या फाइंड करना है, डी। एन हमें मिल गया है। नेक्स्ट जो गिवन क्या है, ए एन। ए एन का क्या होता है, A plus N minus one into D. N की वैल्यू हमें गिवन है सिक्सटी टू, ए की वैल्यू गिवन है हमारी एट प्लस एन की वैल्यू हमारी क्या आ गई, six minus one into D as it is. D हमें फाइंड करना है। नेक्स्ट स्टेप में सिक्सटी टू, एट को इस साइड ले आते हैं, minus eight, six minus one क्या हो जाएगा, फाइव डी। सिक्सटी टू में एट को माइनस करेंगे तो हमारा क्या होगा, फिफ्टी फोर, और इधर क्या बचेगा, फाइव डी। डी फाइव मल्टीप्लाई में है, इस साइड डिवाइड में ले आते हैं, fifty four by five. D की वैल्यू हमारी क्या आ गई, fifty four by five. Divide करने पर वो पॉइंट में आएगा, डी की वैल्यू हमें ऐसे ही छोड़ देना है। डी की वैल्यू हमारी आ गई फिफ्टी फोर बाई फाइव। यही हो जाएगा सेवन का answer. Next eight, question eight given है A N D S N, find करना है एन और ए। जो गिवन है उसको लेके चलते हैं, सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। ए एन की वैल्यू हमें, ए एन का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. A N की वैल्यू कितना गिवन है, फोर। ए की वैल्यू हमें ए फाइंड करना है तो ए एज इट इज़ रह जाएगा। एन, एन भी हमें फाइंड करना है तो एन भी एज इट इज़। डी की वैल्यू कितनी दी हुई, टू। आगे सॉल्व करते हैं, four A as it is रहेगा, प्लस टू से मल्टीप्लाई करेंगे, two N minus two, two को इस साइड ले आते हैं फोर के साइड में, तो वो माइनस में है, इस साइड में आके क्या हो जाएगा, प्लस में, तो four equal to A प्लस टू को ले टू को ले आते हैं इस साइड में, plus two equal to a plus two n, क्या हो जाएगा सिक्स, फोर प्लस टू इधर हो जाएगा a plus two n. A को रहने देते हैं, टू एन को इस साइड ले आते हैं, minus two n a as it is. अब हम इसे इक्वेशन वन मान लेते हैं। नेक्स्ट गिवन क्या हमें एस एन दिया हुआ है, एस एन लिख लेते हैं। S n equal to n by two two a plus n minus one into d. S n की वैल्यू कितनी गिव है, minus fourteen, n by two two a. A की वैल्यू इक्वेशन वन से ए की वैल्यू लिख लेते हैं six minus two n plus n minus one, d की वैल्यू गिवन है हमारे कितनी टू, तो डी की जगह पे टू पुट करेंगे। नेक्स्ट स्टेप में minus fourteen n by two, आगे सिक्स टू जब ट्वेल्व माइनस टू टू जब फोर एन प्लस टू से मल्टीप्लाई करेंगे two n minus two, bracket को बंद करेंगे। नेक्स्ट स्टेप में minus fourteen n by two, यहाँ पे क्या हो जाएगा ट्वेल्व और माइनस टू टेन हो जाएगा, माइनस फोर एन और प्लस टू एन हो जाएगा माइनस टू एन, ब्रैकेट को बंद करेंगे। नेक्स्ट स्टेप चलते हैं, fourteen equal to n by two ten minus two n. Next यहाँ पे minus fourteen equal to n by two into क्या हो जाएगा, टू को कॉमन निकाल लेते हैं तो अंदर क्या बचेगा फाइव माइनस एन, टू से टू को कैंसिल करेंगे, fourteen equal to n bracket के अंदर क्या है फाइव माइनस एन, इधर फोर्टीन मल्टीप्लाई कर लेते हैं five n minus n square. अब इधर क्या है फाइव, सबको एक साइड ले आते हैं, minus n square minus five plus five n minus fourteen equal to zero. यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर जो है एन स्क्वायर वो नेगेटिव में नहीं होना चाहिए, तो हम क्या करेंगे माइनस साइन जो है उसको हम कॉमन ले लेंगे, जिससे कि हमारा एक्स स्क्वायर का जो टर्म है वो पॉजिटिव में हो, वो हमारा नेगेटिव में नहीं होना चाहिए, जिससे कि हमारा इक्वेशन क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में आ जाएगा। ओ सॉरी, यहाँ पे माइनस हमने मिस कर दिया है, तो उसे हम पुट कर लेते हैं माइनस, तो ये हमारा माइनस इधर आके प्लस हो गया है। ठीक, minus sign common, minus sign को हम कॉमन ले लेते हैं। तो क्या हो जाएगा हमारा एन स्क्वायर, जो माइनस है वो प्लस में हो जाएगा, जो प्लस में है वो माइनस में हो जाएगा, इक्वल टू ज़ीरो। ये हमारा क्या आ गया क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में। इसका क्या फॉर्मूला आता है, एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट को और कांस्टेंट टर्म को मल्टीप्लाई करेंगे और उसके दो फैक्टर निकालेंगे जिससे कि हमारा मिडिल टर्म प्लस या माइनस करने पर वही आ जाए। तो सेवन फोर्टीन का सेवन इंटू टू होता है, तो सेवन और टू दो हमारे फैक्टर हैं, जिससे फाइव प्लस माइनस करने पे हमारा फाइव आ जाएगा। तो इसका seven n plus two n minus fourteen equal to zero, common ले लेते हैं दोनों में, एन एन माइनस सेवन और इसमें two n minus seven, n plus two और n minus seven equal to zero. दोनों टर्म को एक एक बार ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, n plus two equal to zero और n minus seven equal to zero. N equal to हमारा क्या आ जाएगा माइनस टू और एन इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा सेवन। एन की वैल्यू नेगेटिव नहीं होनी चाहिए तो एन जो है माइनस टू नहीं होगा, हम सेवन को लेके चलेंगे। तो एन की वैल्यू हमारी क्या आ गई है, एन की वैल्यू सेवन। देन हमें फाइंड करना है ए, तो एन की जो वैल्यू है हम इसे इक्वेशन वन में पुट करेंगे जिससे कि हमें ए की वैल्यू मिल जाए। तो लिख लेते हैं, put the value of n in equation one. Equation one में हम एन की वैल्यू को पुट करेंगे जिससे कि हमें ए की वैल्यू मिल जाए। इक्वेशन वन क्या है, six minus two n equal to a. अब एन के जगह पे पुट करेंगे six minus two into seven a, तो क्या हो जाएगा next, six minus seven two multiply होके क्या हो जाएगा फोर्टीन, सिक्स माइनस फोर्टीन। यहाँ पे हम इसको इतना यहाँ तक रब कर लेते हैं। नेक्स्ट हम इधर बनाएंगे, क्या है six minus two into seven. Next क्या हो जाएगा a equal to six minus seven two जा फोर्टीन, ए इक्वल टू क्या हो जाएगा सिक्स माइनस फोर्टीन, आंसर आएगा माइनस एट। ए की वैल्यू हमारी क्या आ गई माइनस एट और एन की वैल्यू क्या आ गई है हमारी सेवन, यही हो जाएगा एट का आंसर।
इसी के साथ एट एट हमारा ख़त्म होता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। गिवन है ए एन और एस, फाइंड करना है डी। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं, जो गिवन है उसको लेके चलते हैं। एस एन की वैल्यू क्या है, N by two two A plus N minus one into D. S N की वैल्यू हमें कितना गिवन है, वन नाइन्टी टू। एन की वैल्यू कितनी गिवन है, eight, eight by two into two, A की वैल्यू थ्री प्लस एन की value eight minus one, D हमें फाइंड करना है। टू फोर जा एट, तो one ninety two equal to four, bracket के अंदर थ्री टू जा six plus eight minus one seven D, bracket close, four को इस साइड ले आते हैं डिवाइड में, equal to six plus seven D. अब फोर से वन नाइन्टी टू को कट करेंगे फोर्टी एट बार में, तो यहाँ लिख लेते हैं forty eight, six plus seven D, six plus में है, इस साइड माइनस में ले आते हैं, forty eight minus six equal to seven D. Forty eight में सिक्स को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, forty two equal to seven D. तो फोर्टी टू सेवन मल्टीप्लाई में इस साइड डिवाइड में ले आते हैं, डी इक्वल टू सात छः बयालीस, तो डी इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा, सिक्स। हमें फाइंड क्या करना था, डी, तो डी हमारा आ गया है, तो यही हो जाएगा नाइन्थ का आंसर। नेक्स्ट चलते हैं टेन पे। क्वेश्चन नंबर थ्री का ये लास्ट क्वेश्चन है। टेन, टेन में गिवन है L S and there are total nine terms, find A, ये हमें फाइंड करना है। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं, जो गिवन है एल गिवन है, एस गिवन है, तो इसी को लेके चलते हैं। एस एन हमारा कितना है, nine terms, total nine terms है, तो एस एन लेके चलते हैं। एस एन का क्या है formula, N by two A plus A N या एल, जो कि है लास्ट टर्म, तो हम उसको लिख लेते हैं L equal to A N. ये जो है एस एन हमारा कितना दिया हुआ है, वन फोर्टी फोर, एन की वैल्यू नाइन इंटू ए हमें फाइंड करना है, तो एल हमारा क्या है, ट्वेंटी एट। सॉल्व करते हैं, नाइन बाई टू को इस साइड ले आते हैं तो वो पलट जाएगा, one forty four into two, two divide में है तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, नाइन मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में, इधर क्या बचेगा ए प्लस ट्वेंटी एट, यहाँ पे क्या हो जाएगा, कट कर लेते हैं नाइन से नाइन वन सिक्स बार में, तो सिक्सटीन इंटू टू, A plus twenty eight, sixteen two जा थर्टी टू, और यहाँ पे क्या हो जाएगा a plus twenty eight, twenty eight plus में है, इस साइड ले आते हैं माइनस में, thirty two minus twenty eight equal to a. Thirty two में से ट्वेंटी एट को माइनस करेंगे तो हमारी ए की वैल्यू आ जाएगी, तो क्या आ जाएगा फोर। ए की वैल्यू हमारी क्या आ गई है फोर। ए हमें फाइंड करना था और ए की वैल्यू हमारी कितनी आ गई है फोर। यही हो जाएगा टेंथ का आंसर। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट होता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। क्वेश्चन नंबर फोर हमें गिवन है question, how many terms of AP must be taken to given a sum of six thirty six. हमें एक एपी दी गई है जिसकी सम हमें गिवन है और हमें how many terms हमें फाइंड करना है, यानी कि एन हमें फाइंड करना है। तो सॉल्यूशन हम स्टार्ट करते हैं, जो गिवन है उसको लेके चलते हैं। हमें a equal to given AP में ए इक्वल टू क्या हो जाएगा नाइन, डी इक्वल टू क्या हो जाएगा second term minus first term. Second term है seventeen minus nine equal to हमारा क्या आ जाएगा एट। सम हमें गिवन है सिक्स थर्टी सिक्स। तो एस एन, एस एन का फॉर्मूला क्या होता है a n by two two a plus n minus one into d, bracket को बंद करेंगे। एस एन, एस एन की वैल्यू क्या दी हुई है six thirty six. N, n हमें फाइंड करना है तो n as it is by two, two a, a की वैल्यू हमारी क्या आ जाएगी nine plus n as it is minus one d की वैल्यू एट, सिक्स थर्टी सिक्स। यहाँ पे नेक्स्ट क्या हो जाएगा, नेक्स्ट स्टेप में six thirty six as it is nine by two, यहाँ पे क्या हो जाएगा नाइन टू जाए eighteen plus eight n minus eight, six thirty six as it is equal to n by two, अंदर क्या हो जाएगा eighteen minus eight ten plus eight n, bracket को बंद, three thirty six, n by two यहाँ पे इंटू, ये दोनों में टू को कॉमन ले लेते हैं, टू बाहर निकाल देंगे तो यहाँ क्या बचेगा five plus four n, bracket को बंद करेंगे, यहाँ पे टू से टू को कैंसिल कर देंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे three thirty six equal to n five plus four n, six thirty six as it is, five से मल्टीप्लाई करेंगे five n plus four n से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर एन स्क्वायर। अब सबको एक साइड ले आते हैं, तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ four n square plus five n minus six thirty six equal to zero. अब ये हमारा क्या आ गया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में आ गया। तो इसे हम सॉल्व करते हैं। एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट को और कांस्टेंट टर्म को मल्टीप्लाई करेंगे पहले। तो मल्टीप्लाई करने पे हमारा क्या आएगा, six thirty six into four, multiply करें, मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्या आ जाएगा, टू फाइव फोर फोर। अब इसके दो फैक्टर हमें निकालने हैं, दो फैक्टर ऐसे जिससे प्लस या माइनस करने पर हमारा मिडिल टर्म आ जाए, तो उससे हम मिडिल टर्म को स्प्लिट कर सकते हैं। तो दो फैक्टर हमारा क्या आ जाएगा, फिफ्टी थ्री और फोर्टी एट, जिसे मल्टीप्लाई करने पर four two five four four आ जाएगा और फोर फिफ्टी थ्री में फोर्टी एट को माइनस करेंगे तो हमारा फाइव आ जाएगा। यानी मिडिल टर्म को हम इस तरह स्प्लिट कर सकते हैं। तो दो फैक्टर क्या क्या हैं, फिफ्टी थ्री और फोर्टी एट। इधर हम रब कर लेते हैं, इसे हमें नहीं लिखना है, समझाने के लिए मैंने यहाँ पे बताया। नेक्स्ट स्टेप में four n square plus five n minus six thirty six equal to zero. अब हम आगे लिखते हैं फोर एन स्क्वायर क्या हो जाएगा, मिडिल टर्म को स्प्लिट करेंगे तो fifty three n minus forty eight n minus six thirty six equal to zero. अब दोनों में कॉमन ले लेते हैं, यहाँ पे दोनों में कॉमन क्या हो जाएगा, फोर सॉरी एन और अंदर क्या बचेगा, four n plus fifty three. यहाँ पे कॉमन क्या ले लेंगे, यहाँ पे कॉमन हमारा क्या आ जाएगा, ट्वेल्व, अंदर क्या बचेगा ट्वेल्व, तो अंदर हमारा क्या बचेगा, four n plus fifty three equal to zero, equal to zero हमारा आ गया।
माइनस
अब हम एक जगह लिख लेते हैं एन माइनस ट्वेल्व को और four n plus fifty three equal to zero. अब दोनों को एक एक बार ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, n minus twelve equal to zero, four n plus fifty three equal to zero. तो यहाँ पे एन इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारा, ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व है उस साइड जाएगा तो जीरो के साइड में तो प्लस ट्वेल्व हो जाएगा, और इधर four n माइनस जो फिफ्टी थ्री प्लस में था वो इक्वल टू उस साइड जाएगा तो minus fifty three, n equal to twelve, यहाँ पे four n equal to minus fifty three है तो एन इक्वल टू क्या हो जाएगा minus fifty three, four multiply में है तो डिवाइड में चला जाएगा। अब हम क्लियरली देख सकते हैं कि एन की दो वैल्यू मिल गई है, एक प्लस में और एक माइनस में, तो माइनस वाले को हम नहीं लेना है और प्लस वाले को लेके चलेंगे क्योंकि एन की वैल्यू नेगेटिव में नहीं होनी चाहिए। तो एन इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा ट्वेल्व, यही हो जाएगा हमारे फोर का आंसर। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर फोर हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव पे हमें गिवन है the first term of A P is five, the last term is forty five and the sum is four hundred. Find the numbers of terms and common difference. First term five है और लास्ट टर्म फोर्टी फाइव है। कॉमन डिफरेंस हमें फाइंड करना है और terms, number of terms. Solution start करते हैं। जो जो गिवन है लिख लेते हैं। ए इक्वल टू क्या है, फर्स्ट टर्म हमारा कितना दिया हुआ है five, then last term A n equal to कितना दिया हुआ है फोर्टी फाइव, देन हमें क्या दिया हुआ है sum S n equal to कितना दिया हुआ है फोर हंड्रेड। हमें फाइंड क्या करना है, find the number of terms यानी एन हमें फाइंड करना है और कॉमन डिफरेंस यानी कि डी हमें फाइंड करना है। तो जी जो जो गिवन है उसको लेके चलते हैं। तो पहले क्या लेके चलते हैं, एस एन को। एस एन कितना दिया हुआ है, एस एन का फॉर्मूला क्या होता है n by two a plus a n. तो एस एन का क्या वैल्यू दिया हुआ है फोर हंड्रेड। एन हमें फाइंड करना है तो n as it is by two, a की वैल्यू फाइव, ए एन की वैल्यू कितना दिया हुआ है फोर्टी फाइव, तो four hundred as it is, इधर क्या हो जाएगा n by two, n by two, forty five plus five क्या हो जाएगा फिफ्टी, कट करेंगे टू से फिफ्टी को ट्वेंटी फाइव। अब एन जो है मल्टीप्लाई में हो जाएगा four hundred, n multiply twenty five, twenty five multiply में है इस साइड ले आते हैं डिवाइड में हो जाएगा four hundred by twenty five equal to n, cut कर लेते हैं फाइव से फाइव ट्वेंटी फाइव और इधर एट्टी, एन इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा, इधर फाइव से एक बार और कट हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव और फाइव सिक्स जा थर्टी, तो एन इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा sixteen, n equal to sixteen. N हमें फाइंड करना था, एन की वैल्यू हमें मिल गई। नेक्स्ट हमें डी फाइंड करना है, तो ए एन लेके चलते हैं, a n equal to a plus n minus one into d. N की वैल्यू हमें गिवन है फोर्टी फाइव, ए, ए की वैल्यू गिवन है फाइव प्लस एन की वैल्यू हमारी आ गई है सिक्सटीन माइनस वन, डी हमें फाइंड करना है। फोर्टी फाइव, फाइव को इस साइड ले आते हैं माइनस में, sixteen minus one fifteen, D forty five में फाइव जाएगा तो क्या बचेगा forty equal to fifteen D. अब फिफ्टीन डी मल्टीप्लाई में है तो फिफ्टीन को इस साइड डिवाइड में ले आते हैं, forty by fifteen D, cut कर लेते हैं, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव एट जा फोर्टी, तो डी की वैल्यू हमारी क्या आ गई एट बाई थ्री डी, और डी की वैल्यू हमारी एट बाई थ्री और एन की वैल्यू हमारी सिक्सटीन। हमें फाइंड क्या करना था, एन और डी, तो एन हमारे सिक्सटीन और डी हमारा एट बाई थ्री, यही हो जाएगा हमारे फिफ्थ का आंसर। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर फाइव यहीं पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे गिवन है the first and the last term of A P seventeen and three thirty five respectively. First और लास्ट टर्म हमें दिया हुआ है। If the common difference is nine, common difference nine है, how many terms of there and what is their sum, कितने टर्म्स हैं और हमें सम फाइंड करना है, तो एन और एस एन को हमें फाइंड करना है इक्वेशन में। सॉल्यूशन हम स्टार्ट करते हैं, जो जो गिवन है उसे लेके चलते हैं। सॉल्यूशन स्टार्ट होने पर फॉर क्या दिया हुआ है, first term, first term A equal to कितना दिया हुआ है सेवनटीन एंड द लास्ट टर्म यानी ए एन इक्वल टू कितना दिया हुआ है three fifty. If the common difference यानी कि डी भी हमें दिया हुआ है नाइन, हाउ मेनी टर्म्स यानी एन हमें फाइंड करना है और what is their sum S N भी हमें फाइंड करना है। तो A N equal to A N लेके चलते हैं जो गिवन है, A N equal to A plus N minus one into D. A N, A N की वैल्यू कितना दिया हुआ है थ्री फिफ्टी इक्वल टू ए की वैल्यू कितना दिया हुआ है सेवनटीन प्लस एन फाइंड करना है तो N as it is, D की वैल्यू कितना है नाइन। सॉल्व कर लेते हैं, थ्री फिफ्टी सेवनटीन प्लस में है इस साइड ले आते हैं माइनस में हो जाएगा थ्री फिफ्टी माइनस सेवनटीन, इधर क्या बचेगा नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन एन माइनस नाइन और इधर थ्री फिफ्टी माइनस सेवनटीन क्या आ जाएगा थ्री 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 इक्वल टू क्या आ जाएगा इधर नाइन एन, या फिर नाइन को ऐसे ही रहने देते हैं, N minus one into nine, N minus one और एन नाइन मल्टीप्लाई में है तो इस साइड ले आते हैं डिवाइड में आ जाएगा थ्री थ्री थ्री, नाइन को इस साइड ले आएंगे डिवाइड में nine equal to N minus one. Cut कर लेते हैं, किससे कटेगा, nine nine thirty seven, thirty seven equal to N minus one, minus one जो है माइनस में है तो इस साइड ले आते हैं प्लस में हो जाएगा, thirty seven plus one equal to N, N equal to क्या हो जाएगा थर्टी एट, एन और लिख सकते हैं एन इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा थर्टी एट, एन की वैल्यू हमारी क्या आ गई थर्टी एट। अब हम फाइंड क्या करना है एस एन, तो एस एन के लिए क्या फॉर्मूला हो जाएगा N by two A plus A N. S N की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, एन की वैल्यू हमारी क्या आ गई thirty eight by two, bracket के अंदर ए की वैल्यू गिवन है सेवनटीन और ए एन की वैल्यू थ्री फिफ्टी। वैल्यू पुट करेंगे, कट कर लेते हैं, थ्री वन टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, एस एन इक्वल टू क्या आ जाएगा नाइनटीन, सॉरी यहाँ नाइनटीन होगा, S N equal to nineteen. Add कर लेते हैं, थ्री फिफ्टी प्लस सेवनटीन क्या आ जाएगा three sixty seven, S N equal to nineteen into three sixty seven multiply करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा answer six nine seven three. N और एस एन, एन हमारा थर्टी एट और एस एन हमारा क्या आ गया सिक्स नाइन सेवन थ्री। यही हो जाएगा हमारे क्वेश्चन सिक्स का आंसर। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कंप्लीट होता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन पे हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, find the sum of first twenty two terms of an AP in which d equal to seven and twenty second terms is one forty nine. हमें ट्वेंटी टू टर्म का सम फाइंड करना है। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं, जो गिवन है पहले लिख लेते हैं। D equal to seven given है और twenty two second term is forty nine, eight twenty two equal to one forty nine. हमें फाइंड करना है एस ट्वेंटी टू, जो गिवन है उसको लेके चलते हैं। ए भी हमें फाइंड करना होगा एस ट्वेंटी टू के लिए। तो पहले A twenty two, A twenty two A N का क्या होता है formula, A plus N minus one into D. तो क्या दिया हुआ ए ट्वेंटी टू, तो ए प्लस ट्वेंटी, एन की वैल्यू कितना दिया हुआ है ट्वेंटी टू, तो एन के जगह twenty two minus one, D की, डी की वैल्यू कितनी दी हुई है सेवन, ए ट्वेंटी टू की वैल्यू कितनी है वन फोर्टी नाइन पुट कर लेंगे। A as it is twenty two minus one क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन इंटू सेवन, यहाँ पे one forty nine equal to A plus twenty one into seven क्या हो जाएगा one forty seven, one forty seven plus में है, इस साइड ले आते हैं वन फोर्टी नाइन के साइड में तो माइनस में हो जाएगा one forty seven, one forty nine minus one forty seven क्या आ जाएगा टू। ए की वैल्यू हमारी क्या आ गई टू।
अब हमें फाइंड क्या करना है, sum S twenty two, then S twenty two equal to क्या हो जाएगा, फॉर्मूला लिख लेते हैं, एन बाई टू ब्रैकेट में A plus A N, S twenty two as it is, N की वैल्यू, एन की वैल्यू क्या हो जाएगी twenty two by two, A की वैल्यू हमने क्या फाइंड की है two plus A N, last term क्या है one forty nine, one forty nine, S twenty two as it is रहेगा, कट कर लेते हैं ट्वेंटी टू को अलेवन बार में टू से, तो अलेवन इंटू यहाँ पे इंटू हो जाएगा वन फोर्टी नाइन प्लस टू क्या हो जाएगा one fifty one, S twenty two और अलेवन इंटू वन फिफ्टी वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा one six six one, S twenty sum of twenty two terms का क्या हो जाएगा वन सिक्स सिक्स वन। यही हो जाएगा हमारे क्वेश्चन सेवन का आंसर। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सेवन भी कंप्लीट होता है। I hope आप सबको अच्छे से समझ में आया हो। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching.